हेलो बच्चा party, welcome back to creative chemistry. तो बच्चा लोग, जो आप लास्ट एक वीक से जिसका वेट कर रहे थे Organic Chemistry के I.M.P Questions, तो ये लो बच्चा लोग, आपके लिए ये Organic Chemistry का भी खजाना हमने खोल दिया है। मतलब कि यार बच्चा लोग, सबसे ज़्यादा आप सबको टेंशन किसकी होती है? Organic Chemistry की। यार Organic Chemistry में क्या पूछा जाएगा, एंड उसमें भी टू मार्क्स, थ्री मार्क्स एंड सबसे डेंजर वाला पार्ट कन्वर्जन, कौन से चैप्टर में से क्या कितने कैसे कन्वर्जन आएंगे, राइट बच्चा लोग। तो चलिए चैप्टर वाइज हम देखते जाते हैं। चैप्टर टेन टू सिक्सटीन पूरा पार्ट इसमें मैंने कवर किया है। इसके जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन से बच्चा लोग मिल रही होगी, लेकिन पीडीएफ लेकर भी आप क्या करेंगे, ओनली थोड़ा स्ट्रेटजी भी सीखिए कि किस तरह से थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा बच्चा लोग, तो ही हमको इसका बेस्ट आउटपुट मिलेगा। तो जैसे मैंने आपको बच्चा लोग Blueprint वाला एक वीडियो मैंने अपलोड किया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि चैप्टर नंबर टेन है जिसमें से टू मार्क्स का सिर्फ एक क्वेश्चन आने वाला है, राइट? यस। तो यार इस चैप्टर को हम चाहे तो स्किप कर सकते हैं, मतलब कि ऐसा ना हो कि यार ये चैप्टर भी स्किप कर दिया, ये भी स्किप कर दिया, ये भी स्किप कर दिया। आपको थोड़ा स्ट्रेटजिकली देखना है कि चैप्टर ये जो भी हमारा टू है उसका, हाँ टू मार्क्स वाला अगर हंड्रेड परसेंट आपको स्किप नहीं करना है तो जो मेन मेन पार्ट है ना वो पढ़ लीजिए। लाइक समझो मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ, देखिए यहाँ पर वैसे तो स्किप कर दे तो भी don't worry, लेकिन यार काफी इजी इजी क्वेश्चन है। देखिए इसमें से पर्टिकुलरली जो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आप देखिए फिटिंग रिएक्शन वो काफी इजी है, उसके बाद स्वार्ट्ज, वुड्स, फ्रिंकलस्टीन, तो ये बड़े बड़े ऐसे नेम देखकर ही आपको पता चल जाएगा कि यार ये क्वेश्चन आने वाला। तो फ्रिंकलस्टीन एक बड़ा नेम है, फिर उसके बाद एक हमारा यस जेडजिव है, फिर उसके बाद यस ये भाई साहब हमारे सैंडमियर है। तो यार देखो यहाँ पर फ्रिंकलस्टीन काफी इजी रिएक्शन है, स्वार्ट्ज काफी है, जो हमें एमसीक्यू के लिए तो प्रिपेयर करना ही है, तो यार थोड़ा और ज्यादा एफर्ट लगाएंगे तो ये थ्योरी पार्ट भी हो जाएगा। उसके बाद write two step equation for the following conversion benzene to biphenyl, ये मैंने क्वेश्चन बनाया नहीं है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी में क्वेश्चन आया था। तो यार जो टू मार्क्स वाला पोर्शन है उसमें इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं कन्वर्जन वाले। यस, अभी बच्चा लोग थोड़ी स्ट्रेटजी बता दूं कि आपको ऐसा भी रहता है कि सर हमारा ये जो अभी टर्म टू जो एग्जामिनेशन, जो सेकंड टर्म एग्जामिनेशन हमारा आ रहा है, तो उसमें हमें कितना प्रिपेयर करना चाहिए कितना नहीं करना चाहिए, तो उसकी स्ट्रेटजी बता दूं, बाकी ये चीज़ें तो डिस्क्रिप्शन से आपको मिल जाएगी। देखिए स्ट्रेटजी कुछ ऐसी है कि आपको भी क्या प्रिपेयर करना है। जनरली हम सबको, जब मैं आपकी तरह ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में था तब मैंने भी शायद वही गलती की होगी, और जनरली बच्चे लोग यही गलती करते हैं कि यार क्या करते हैं कि Chemistry में पर्टिकुलर देखा जाए तो सिक्सटीन चैप्टर है हमारे पास, तो क्या करूं कुछ भी करके सिक्सटीन चैप्टर में कैसे खत्म कर दूं। बस ये सिक्सटीन चैप्टर के थियरी, सिक्सटीन चैप्टर के एमसीक्यू, सिक्सटीन चैप्टर में से जितने भी न्यूमेरिकल वाला चैप्टर है उनके न्यूमेरिकल्स, ये सारी चीजें खत्म करने की बड़ास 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 में ये करेंगे तो ये छूटेगा, ये करेंगे तो वो छूटेगा। मतलब ऐसा होगा बड़ा सा एक पेड़ है, रेडी, हम इस तरफ से पकड़ने जाएंगे तो इस तरफ से लूज होगा, इस तरफ से पकड़ने जाएंगे तो मतलब इतना बड़ा है कि हम ऐसा करके इस पेड़ को पूरा नहीं पकड़ सकते। मतलब यार ये 16 चैप्टर वाला जो इतना बड़ा पोर्शन है, तो आप ऐसा कीजिए पर्टिकुलरली Blueprint को ऐसा समझ के चलिए कि हमारे स्कूल में जो भी पेपर आने वाला है वही Blueprint के अकॉर्डिंग ही आने वाला है। 50 मार्क्स से जो भी 50 मार्क्स का थियरी पोर्शन रहेगा उसमें से 50 मतलब कि 40 समझ लिए चलिए, तो 40 मार्क्स का तो अकॉर्डिंग टू Blueprint आएगा, 5-10 मार्क्स का चलिए ऊपर नीचे थोड़ा हो गया, तो पहले उस उतना पार्ट को फोकस कीजिए आप, राइट। पहले तो 40 मार्क्स वाले पार्ट को हमने फोकस किया, चलिए उसके बाद अभी नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, तो जितना भी मैंने I.M.P अब तक मैंने 3 वीडियो अपलोड किए, फिजिकल Chemistry पूरा ले लिया, फिर उसके बाद एक वीडियो आया था इनऑर्गेनिक Chemistry, उसके बाद ये Organic Chemistry. तो इसमें जितना भी I.M.P उसमें भी मैंने यहाँ पर कुछ कुछ जगह पर स्टार लगाकर आपको दिया है जो Most I.M.P वाला क्वेश्चन है। तो पहले यार आप Most I.M.P प्रिपेयर कीजिए सभी चैप्टर्स का, फिर उसके बाद I.M.P पर जाइए और जो बचा कुचा उसको भी छोड़ दीजिए। तो यार सबसे पहले तो ऐसा समझ के चलिए कि 40 मार्क्स अकॉर्डिंग टू Blueprint ही आने वाला है, राइट। उसके बाद सारी जितने सभी चैप्टर्स के most IMP most IMP part में प्रिपेयर कर लीजिए, उसके बाद टाइम बचता है तो I.M.P वाले पार्ट पर चले जाइए, राइट। तो ऐसे करके at the end of this ये आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला, तो हमें कुछ मिलना चाहिए। मिलना मतलब ऐसे आपको जनरली बच्चा लोग क्या मिलता है, मतलब आप ऐसा सोचते हैं कि मुझे मार्क्स ज्यादा मिलने चाहिए, मार्क्स से नहीं, आपको एग्जाम कंप्लीट होने के बाद जब आपका एग्जामिनेशन कंप्लीट हो गया 17 18 डेट को, जब भी आपका एग्जामिनेशन कंप्लीट हो रहा है, उसके बाद आपके पास एक ऐसा कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि चलिए Chemistry में जितना भी I.M.P पार्ट है वो मैंने कंप्लीटली प्रिपेयर कर लिया है एंड एग्जाम में मैं गया या गई तो वो सारी चीजें मैं अच्छी तरह से लिख पा रही थी। ये जो 3 चैप्टर उसके न्यूमेरिकल्स मुझे परफेक्टली आते हैं। तो यार ये पांच कुछ कुछ बच्चे ऐसे भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं कि यार मैं बस Chemistry में पार्ट 1 मतलब कि 1 टू 9 चैप्टर ही प्रिपेयर करूंगा, ऑर्गेनिक और पूरा जो पार्ट 2 का टेक्स्ट बुक मैं अभी नहीं प्रिपेयर कर रहा हूं। डोंट वरी, एग्जाम खत्म होने के बाद आपके पास इतना कॉन्फिडेंस होगा कि यार अच्छा चलिए Chemistry में मैंने पार्ट 1 कंप्लीटली प्रिपेयर कर रखा है, उसके जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में अच्छी तरह से मैंने अटेम्प्ट भी किए, अच्छे मार्क्स भी आए, तो अभी फोकस करने वाला पार्ट कौन सा बचेगा, पार्ट 2। तो आप कुछ भी इस तरह के स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ऐसा मत कीजिएगा यहाँ से थोड़ा किया, यहाँ से थोड़ा, यहाँ सबको थोड़ा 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 करके कुछ भी करके चलिए 50-60 मार्क्स आ गए, हाँ चलिए चलिए इतना तो निकल गया, ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम कंप्लीट होने के बाद आपके पास कुछ रहेगा नहीं, जो भी हुआ सब कुछ थोड़ा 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 सब जगह से हुआ, मतलब कुछ फाइनली कुछ आउटपुट मिला नहीं, राइट। तो ऐसा मत कीजिएगा, बच्चे मुझे पूछते रहे तो मैंने आपको बता दिया कि ऐसा करना आप लोग, राइट। तो चलिए ये मैंने सब कुछ आपको यहाँ पर दिखा दिया। हाँ ये बात कहाँ से निकली, ये कन्वर्जन से। तो अभी यार बच्चा लोग आप ऐसा समझ के चलिए कि अभी मुझे कन्वर्जन प्रिपेयर नहीं करने हैं, मतलब कि मैं थ्योरी प्रिपेयर करूंगा और एग्जाम में जब इस तरह के कन्वर्जन वाले क्वेश्चन आएंगे तो अगर वो N E two, N E five, N E ten, N E eight में निकल जा रहे हैं ऑप्शन में, तो डोंट वरी, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर ऐसा कभी कभी हुआ कि यार कंपलसरी आपको वही क्वेश्चन लिखना पड़ा तो आप ट्राई कीजिएगा। बाकी तो यार जो, जो कन्वर्जन वाला पार्ट है उसके लिए पर्टिकुलरली आपको चैप्टर 10, 11, 12, 13 वो चारों के चारों जितने भी चैप्टर उसके परफेक्टली आपको एक ग्रिप चाहिए। ऑल फोर चैप्टर्स आपको एक साथ याद होने चाहिए कि यहाँ से रिएक्शन स्टार्ट हुई चैप्टर 10 से, उसके बाद ये प्रोडक्ट चैप्टर 11 का बना और यहाँ से आगे रिएक्शन करेंगे तो हम चैप्टर 12 में एंटर हो सकते हैं। तो यार इस सारे चैप्टर एक साथ याद होने चाहिए। तो अभी पर्टिकुलरली मेरा ये कहना है कि आप कन्वर्जन पे ज्यादा फोकस मत कीजिए, राइट। आप पहले ये थ्योरी पार्ट परफेक्टली कीजिए, उसमें थोड़े मार्क्स लाइए, कॉन्फिडेंस बढ़ाइए, उसके बाद जो टाइम बचता है, राइट। कुछ कुछ बच्चे मुझे ये भी कह रहे थे कि सर सिलेबस जल्दी कंप्लीट करो, हमारा टर्म टू एग्जाम आने वाला है। तो बच्चा लोग ये जो हमने पूरा सीरीज स्टार्ट किया हुआ है, ये मैंने पर्टिकुलरली आपकी ये जो प्रीलिम जो एग्जाम होने वाली है उसको फोकस, उसको सेंटर में रखकर मैंने ये स्टार्ट नहीं किया, क्योंकि ये बहुत छोटी जर्नी हो चुकी थी। मतलब कि 10 दिन में मुझे पूरा सिलेबस 16 चैप्टर के 10-15 दिन में कंप्लीट करना, वो एक तरह से यूट्यूब पर इम्पॉसिबल बात थी मेरे लिए, थोड़ा शेड्यूल टाइट रहता है। लेकिन यार बच्चा लोग मैं ये आपसे वादा करता हूँ कि मैं जो आपका Board Exam होने वाला है तब तक सारे चैप्टर्स को मैं आपको रिवाइज करवाऊंगा, एमसीक्यू के सारे डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स भी आपको सिखाऊंगा, ऑर्गेनिक कन्वर्जन को कैसे सॉल्व करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के कितने ऑर्गेनिक कन्वर्जन है, राइट, उसका पूरा लिस्ट मिल रहा होगा आपको, सारे क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशन भी आपको मिल रहे होंगे। लेकिन वो सारा मैंने एक Board Exam को फोकस रखकर किया है, राइट। तो अभी मैं इतना आपके लिए इस एग्जाम के लिए नहीं कर पाया, उसके लिए सॉरी, लेकिन धीरे धीरे हम सब कुछ कंप्लीट कर देंगे, ओके। तो चलिए, तो यहाँ पर मैंने लास्ट एक लिखा है टू स्टेप कन्वर्जन, लेकिन आप सोचेंगे सर नीचे कुछ लिखा तो नहीं है, तो ये कौन से क्वेश्चन होने वाले हैं वो तो मुझे भी नहीं पता। आपको यार ये एक तरह का क्या है कि आप कोई भी सिटी में रहते हैं तो आपको उस सिटी का जब परफेक्टली पूरा मैप क्लियर होगा तब आपको अगर पूछा कि अगर आपको यहां से यहां जाना है फिर यहां से ये आप कहां जाएंगे, तो यार अगर आपके दिमाग में उस सिटी का पूरा मैप एक साथ क्लियर है तो आप बता सकते हैं कि आप यहां से इस गली से होकर यहां निकल जाइए, अच्छा वहां जाना है तो जो पीछे गली है वहां से इस तरफ निकल जाइए। तो उसके लिए पूरे सिटी का मैप, मतलब कि पूरा चैप्टर 10, 11, 12, 13 का Organic Chemistry पता होना चाहिए, चप्पे चप्पे के बारे में पता होना चाहिए, राइट। तो वो धीरे धीरे होगा। तो चलिए उसके बाद अभी आगे बढ़ते। यस, पर्टिकुलरली ऑर्गेनिक में कोई मुझसे पूछे कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन सा है, चैप्टर नंबर 11। यार बच्चा लोग आप Blueprint में देखेंगे तो Blueprint में मैंने आपको दिया हुआ है कि चैप्टर नंबर 11 में इस चैप्टर से 3 एंड 4 मार्क्स से एक एक क्वेश्चन आने वाले हैं। एंड ये बच्चा लोग ये उस टाइप का चैप्टर है जहां पर आप 3 मार्क्स एंड 4 मार्क्स को परफेक्टली सेपरेट नहीं कर सकते, ये क्वेश्चन 3 में आएगा, ये 4 में आएगा।
तो मैंने यहाँ पर अब जनरली सब क्वेश्चन की लिस्ट आउट करके आपको दे दिया है कि ये जो सारे क्वेश्चन है वो कोई थ्री मार्क्स या फोर मार्क्स में आ सकते हैं। एंड सब जगह पर मैंने स्टार लगाकर आपको दिया हुआ है। साथ में बच्चा लोग जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में 2018 में कौन सा क्वेश्चन था, 2019 में कौन सा था, 20 में कौन सा था, तो सारी चीजें आपको देखकर पता चलेगी कि यार उन लोगों की स्ट्रेटजी कैसे क्या रहती है। और कुछ कुछ जगह पर मैंने जो 2019 में जो कंपाउंड्स दिए थे, कुछ कन्वर्जन, वो सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पर दे रखी है, राइट। तो ये हमारा चैप्टर लोग बच्चा हुआ, यस 11। उसके बाद 12, चैप्टर नंबर 12 में देखा जाए तो थ्री फोर मार्क्स के इतने बड़े बड़े नेम वाले, जब आप लोगों ने ये चैप्टर नंबर 11 में देखा, यहाँ पर देखिए चैप्टर 11 में ये देखो बड़े बड़े नेम हो गए यहाँ पर, देखकर सबको पता चल जाएगा यार। सबसे पहला ये एसिड कैटलाइज हाइड्रेशन, उसके बाद कॉल्बे, उसके बाद रिमर-टीमान, उसके बाद डाव प्रोसेस, उसके बाद क्यूमिन प्रोसेस, उसके बाद ये डिहाइड्रेशन, उसके बाद विलियमसन, राइट। ये देखो नेम ही इतने बड़े बड़े कि यार बस इतना प्रिपेयर कीजिए बहुत हो गया, ओके। और ये इस सारे चैप्टर्स को, सारे थ्योरी को इजीली याद कैसे करते हैं, वो चीज़ें भी मैंने मेरे ऑफलाइन क्लास में काफ़ी अच्छी तरह से बच्चों को करवाई है और बच्चों को भी बहुत मज़ा आता है उसमें। तो यार मैं जब ये एग्जामिनेशन आपका कंप्लीट होगा, हमारा मेन फोकस है Board Exam, तब तक इस चैप्टर की मैं ऐसी ऐसी वीडियो बनाकर आपको दूंगा कि बस सिंपली आपको इस वीडियो को देखना है। जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उस वक्त बस पूरा चैप्टर नंबर 11 आपको लाइन टू लाइन, मतलब एक ट्रिक से आपको याद हो जाएगा। लेकिन वो सारी चीज़ें धीरे धीरे हम अपलोड कर रहे होंगे, ओके। तो यार जो मैं ये बता रहा था कि चैप्टर नंबर जो 12 है, ये देखो ये प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिए, और इस चैप्टर से पर्टिकुलरली जो फोर मार्क्स वाला सेक्शन है वहाँ हंड्रेड एंड टेन परसेंट थियोरी मुझे लगता नहीं है कि नहीं आएगी, मतलब थ्योरी नहीं आएगी वहां से। ऑलवेज वहां से क्या आने के चांसेस है, ये ऑर्गेनिक कन्वर्जन टू स्टेप वाले ऑर्गेनिक कन्वर्जन, क्योंकि इस चैप्टर में कन्वर्जन रिएक्शन ज्यादा है, बड़े बड़े नेम वाले कोई थ्योरी पार्ट नहीं है। एक दो है हमारा, ये हमारा ये टॉलेंस है, फेलिंग है, फिर वुल्फ किश्नर, ये सारे टू मार्क्स वाले छोटे छोटे क्वेश्चन है। क्यूमीन है, ये एक बड़ा सा एक ये क्वेश्चन हो सकता है यहाँ पर, कैनिजारो, सॉरी हाँ ये कैनिजारो ये भी टू मार्क्स में। उसके बाद यस यस ये वाला सबको पता है, क्रॉस आल्डोल कंडेंसेशन। एंड ये क्रॉस आल्डोल कंडेंसेशन बच्चा लोग देखिए 2014 में आया था, मतलब अब देखा जाए तो सात आठ साल पहले क्रॉस आल्डोल पूछा था, तब से कभी भी क्रॉस आल्डोल यहां पर नहीं आया। तो यार इस साल मुझे पर्टिकुलर लगता है कि क्रॉस आल्डोल आने के चांसेस है तो सही, राइट। तो क्रॉस आल्डोल अच्छी तरह से प्रिपेयर करना। चलिए उसके बाद चैप्टर नंबर हमारा ये थर्टीन, तो थर्टीन के भी सारे I.M.P इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको यहाँ पर हमने दिए हुए, तो वो भी बच्चा लोग देखिएगा, राइट। अभी सारी चीजें जितने भी यहाँ पर जो भी स्टार लगाकर आपको सारी चीजें दिए उतना प्रिपेयर कीजिए। उसके बाद धीरे धीरे सारे चैप्टर्स के रिवीजन लेक्चर्स भी नेक्स्ट ये अपकमिंग फरवरी एंड मार्च में मैं आपको अपलोड करके दूंगा। उसके बाद ये चैप्टर हमारा यहाँ पर देखिए फोर्टीन बायोमोलिक्यूल्स, तो बच्चा लोग बायोमोलिक्यूल्स से आप लोगों ने देखा होगा एक क्वेश्चन टू मार्क्स वाला आने वाला है, राइट। चैप्टर नंबर 13 में 2 एंड 3 दोनों है। चैप्टर नंबर 14, 15, 16 ये तीनों के तीनों चैप्टर जो लास्ट वाले सब में से सिर्फ 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन आने वाले हैं, इसमें से कोई बड़ा 3-4 मार्क्स का क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आई होप, मुझे तो ऐसा लगता है कि आप लोगों ने, कुछ कुछ बच्चों ने तो चैप्टर 16 अभी प्रिपेयर भी नहीं किया होगा। एंड पर्सनली मेरी एडवाइस भी यही है कि अगर पर्टिकुलरली 2 मार्क्स वाला सेक्शन है उसमें चैप्टर नंबर 16 आप टेम्पररी स्किप कर दे तो भी चलेगा, या अदरवाइज चैप्टर नंबर 16 में यहाँ पर जितने भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए उसमें से कुछ कुछ जो भी, और उसमें से पर्टिकुलरली कुछ जो ड्रग या मेडिसिन के नेम है वो यार इतने जल्दी आपको याद नहीं होंगे, वो धीरे धीरे आप 1 2 3 4 बार प्रैक्टिस करेंगे तब याद होंगे। तो उसका फंडामेंटली कंसेप्ट आप लिखेंगे तो 1-1.5 मार्क्स आपको मिल जाएगा, आधा मार्क्स नेम का वो कट करेंगे तो करेंगे। ओके, चलिए उसके बाद तो ये चैप्टर नंबर 14 जो यहाँ पर मैंने पूरा अपलोड करके रखा हुआ है, सारी चीज़ें देखिएगा, सारे क्वेश्चन सब कुछ दिया हुआ है। और उसके बाद चैप्टर नंबर हमारा ये यस पॉलीमर मोस्ट इंपॉर्टेंट, इतना इजी कि इसको स्किप मत करना, सारे क्वेश्चन इतने इजी इजी है। और ये जो चैप्टर नंबर हमारा 15 पॉलीमर है उसको भी शॉर्ट में कैसे याद किया जाए स्टेप बाय स्टेप, मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा जो मैं ऑफलाइन में बच्चों को सिखाता हूं कि सारे रिएक्शन को स्टेप बाय स्टेप कैसे याद करते। तो अभी तक आपके पास जो जितना भी नॉलेज है, जितना आपने कोचिंग में स्कूल में पढ़ा है, तो उससे आपका एक काम चल जाएगा, वैसा आप प्रिपरेशन कर लीजिए। फिर धीरे धीरे हम फरवरी और मार्च में सारी चीज़ें खत्म कर रहे होगे बच्चा लोग, राइट। तो बच्चा लोग जितना मुझसे हुआ उतनी मैंने आपको हेल्प की है, सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिए हुए हैं, आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन कीजिए। Ready, best of luck and मिलते हैं आपके एग्जामिनेशन के बाद। Okay, have a nice day.